Hi guys! Welcome back to my channel अगर आपको iOS 16 के उपड Çünkü AI platform आपकी आपकी बास कोई भी है iPhone X रहे आई-फोन 8 है कोई भी जिसमें भी यूश्टो आप OS 16 को अब बेंटर यूश्ट करें इसमें iOS 16 स्पोर्ड इसमें अगर आपको बैंटरी हैननी के काफी सारी इशू आ रहा है इसके उपर मैंने इसको कैसे मटेन कर रही है इसके बैंटरी क्योंकि यह सारा दिन अभी जो निकाल देता है वैसे नॉर्मली अगर हम इसकी इस फॉन के साफ से देखें तो यह तरह से एक दिन निकालना पूरा काफी सारा मुश्किल है लेकिन मैं इसके साथ जाए डेली मैं यूज करता हूं, आपको इसके नॉर्मली स्कें टायम भी तो यहां पर आपको िसकें कशने में इसका बैंटरी में ग्राफ में लेकर सलता हूं यहां पर चेक अवर्चाए बैंटरी में इसके लिए नहीं टायर्ग है यहां जिसके लास्टों मैं चार्ज किया था 86 44 मिनट अब जाए 6% ने डॉप किया है क्योंकि मैं इसको ऊपर जाए अपना Snapchat, Instagram का अप्रिकेशन यूज करहा हूं जो कि एक तरह से Use मेरे Deli काम में आते हैं वो मैं सबसे RSQ पर यूज कर रहा हूं जो कि मेरी बैंटरी यालतर मेरी और बैंटरी सेफ कर देती हैं अब जाए पताता हूँ आपको भी इसी वीडियो में सबसे पहले आपको सउंड की आप्षिन की देख़ें को मिल जाएगी Sound & Haptics की इस option का प्रिक्रिक करना है और आपको यहां पर जो भी आपको यहां पर सउंड की जो नहीं चाहिए याँ आपको है sound the app system, haptics के इसको आफ कर देनी है जितने भी आपके cycles count होगे आपका phone 20 % पर आ चुका है उसके निचे आप टिल्कुल पर जाने कि उसके उपर आपको 80 % तक आप इसको कर लेना या फिर 75 % तक कर लो या फिर 78 % तक कर लो तो उसके उपर आप नहीं फोन चार्ज करो यहां फिर उसके टोन चीपन से आप लोग चार्ज करो क्यों कि आप जितने भी आपके साइकल्स काउंट होगी उतने ही आपकी बैंटरी आस्ति जाए वो ड्रॉप होगी आपके इंजीर को आपको जाए फॉलो कर लेना है तरहरा आपैंटरी के उपशन फश्न को बैंची बैंटरी की ओप्शन को पेंच्ञ करेंस जो आपको सब्सक्राइब करके एंजिए रिफ़िपर क्लिक करते हो तरह नियूकर उपना इस जिए यहां से औरी को वाय फाने इपने अपन पर बहुत जागा कम यूज तो हो जब्ही बि तो आपको यहां पर flickね नॉर्मरी आप का दिया यह नहीं होएद इसको अब दिसको ईसको होगे तब आपको से इंचिज को अडियों रहता है यहां से अध्यज को तंप में उसको अनुस्गेविट delta यहां पिर आपको अपना फ़ान को फिर आपको मिल जाएगी प्राइब सेख्राइब यह आप सबसे आर अप्रेकेशन यूज़ करते हुए इसको आपको जो भी सबसे आर यूज़ करते हो उसको आपको नेवर की उपर स्लेटर करके रखना है फिर आपके जाकर आपकी बेंटरी जब शांत होगी एक तरसे फैंटरी आपके ड्रेंड नहीं होगी तो इन चीज़ तो आप टिप्स को फॉलो कर लेना है ताँ जो आपकी बैंटरिजर काफी सारी सेफ रह सके यह आपको वीडियो कैसी लिए कि मुझे कॉमेट श्मीब तना तुम बलते गाइस नेक्ट चुड़े में थैंक्स वाचिंग थैंक्स सोमाच